हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? IIT Dhanbad की तरफ से जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसीज निकली है, तो आइए जानते हैं Apply करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सिलेक्शन का क्या प्रोसेस रहेगा एंड एप्लीकेशन की क्या प्रोसेस है। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लेना एंड बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारी अपडेट्स आपको टाइमली मिलती रहे। यहाँ जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसीज निकली है, टोटल 73 वैकेंसीज है एंड यहाँ जो पे स्केल रहेगा ये लेवल 3 का पे स्केल रहेगा। Apply करने की एज लिमिट 30 ईयर्स है और अगर आप एस सी, एस टी या ओ बी सी कैटेगरी में आते हो तो आपको according to government rules age में रिलैक्सेशन मिलेगा। और अगर यहाँ एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है विथ मिनिमम 55% मार्क्स तो आप यहाँ Apply कर सकते हो। इसके साथ ही आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए, computer office application, M S Word, M S Excel and PowerPoint, इसकी भी टेस्ट ली जाएगी। इसके बाद आपका जो टाइपिंग स्पीड है 40 वर्ड्स पर मिनट होना चाहिए इंग्लिश में एंड 35 वर्ड्स पर मिनट होना चाहिए हिंदी में। अगर यहाँ सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूँ तो यहाँ टोटल 3 स्टेप्स में आपका एग्जामिनेशन होगा। पार्ट ए क्वालिफाइंग नेचर का होगा जो कि स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे एंड ये 100 मार्क्स का होगा। स्क्रीनिंग टेस्ट क्वालिफाई करने के बाद आपको ट्रेड टेस्ट के लिए कॉल किया जाएगा और ये भी क्वालिफाइंग नेचर का होगा। इसमें आपकी typing speed and skill test ली जाएगी। ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई करने के बाद आपको मेंस एग्जामिनेशन के लिए कॉल किया जाएगा और यहाँ पे अगेन 2 स्टेप में आपका एग्जामिनेशन होगा, रिटन टेस्ट और computer proficiency test. Written test total 80 marks का होगा और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट में आपसे M S Word, Excel and PowerPoint के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और ये टोटल 20 मार्क्स होगा। तो यहाँ पे टोटल 100 मार्क्स का आपका मेंस एग्जामिनेशन होगा। यहाँ जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो written test and computer proficiency test के मार्क्स के बेसिस पे बनेगी। यहाँ आपको 500 रुपीज़ का एप्लीकेशन फ़ी पे करना होगा और अगर आप S C, S T, ex serviceman या दिव्यांग कैंडिडेट हो या फीमेल कैंडिडेट हो तो यहाँ आपको कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं पे करना है। Apply करने का सारा प्रोसेस ऑनलाइन है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं एंड Apply करने की लास्ट डेट 31 अगस्त 2021 है और ये रजिस्ट्रेशन लिंक है, यहाँ पे जाके आप डायरेक्टली Apply कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो यहाँ बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपके लिए निकली हुई है। यहाँ लेवल 3 का पे स्केल है और यहाँ आपकी पोस्टिंग हमेशा धनबाद में रहेगी। तो अगर आप यहाँ Apply करने के लिए एलिजिबल हो तो Apply जरूर करना और इससे रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। दोस्तों, इसी तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को Subscribe जरूर करें। Thank you.